है एवरीवन वेलकम बैक टो माई चैनल आई होप आप लोग अच्छे होंगे तो आज मैं आप सबकर शाहर कर रहे हूं गुजराती ठेपले की रेसिपी तो ठेपला बनाने के लिए हम लोगों को चाहिए होगा वीड फ्लोर आटा बेसन नमक आज वाइन मेथी लीफ कर्ड ग्रीन चीली टैमरीक पॉर्डर और थोड़ा सा कुकिंग ओयल तो सबसे पहले मैंने यहां पर मेथी के पत्तों को अच्छे से वाश कर लिया है और उसे चॉप कर लिया है उसके बद हम एक बड़ा सा बॉल या प्लेट लेंगे उसमें वन कप आटा लेंगे उसके बद हम लोग उसमें टू टेबल इस्पून बेसन आड़ करेंगे नेक्स हम लोग उसमें वन टी इस्पून आज वाइन डालेंगे उसके बद हम लोग उसमें हाफ टी इस्पून हल्दी का पॉडर आड़ कर देंगे मैं यहाँ पे चॉप्ट ग्रीन चिली आड़ कर रही हूँ आप चाहे तो इसके जबाप पे रेट चिली पॉडर भी आड़ कर सकते है और फिर इसमें जो हमने मेती के पत्ते को दो कर रखा था वो आड़ कर देंगे इसके बाद हम लोग इसमें सॉल्ट आड़ कर देंगे मैं यहाँ पे वन बाई फोर टी स्पून सॉल्ट आड़ कर रही हूँ आप अपने टेस्ट के एकोर्डिंग आड़ कर सकते हैं इन सबको एक साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे इन सब को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम लोग इसमें 2 टेबल स्पून कर्ड एड़ करेंगे फिर कर्ड एड़ करने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करेंगे मेथी के पत्ते भी पानी छोड़ते हैं इसलिए हमनों काफी ध्यान से पहले बीना पानी एड़ किये हुए इसे अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे उसके बाद अगर पानी जरुवत पड़ती है तो हम इंक्रिमेंटल वे में पानी डालते हुए इसे आटा के डो बना लेंगे तो मैंने गर्ड और मेती के पत्तु को अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब मुझे इसमें थोड़ा सा पानी आड़ करने की जरुवत है तो मैं यहाँ पर थोड़ा पानी आड़ कर रहे हूँ तो बस इसी तारीके से यह डो हमारा अल्मस्ट रेडी हो चुका है जब डो रेडी हो जाए तो फिर हम लोग इसमें ऑईल लगा देंगे हलका सा और फिर इससे ढख कर पंदर से बीस मिएट ते क्रहने देंगे जैसे पराटे पराटे के लिए हम लोग डो बनाते हैं सौफ्ट वैसे ही सौफ्ट इसका डो भी बनेगा तो आप पंदर से बीस मिनिट हो चुके हैं तो आप हम लोग चलते हैं थेपला को रोल करने की तरफ तो सबसे पहले हम लोग छोटा सा आटे का रोल ले लेंगे जैसे हम लोग रोटी चापाती को बेलते हैं वैसे ही इसे भी हम लोग सर्कल सेप में बेल लेंगे और यहाँ पर थेपला बेल चुकी है अब इसमें से एक्सेस जो भी ड्राइ आठा है उसे हम लोग हटा देंगे अब कोई साभी पैन ले सकते हैं तो पैन को सबसे पहले हम लोग गरम कर लेंगे और उस पर फिर हम लोग बेले हुए थेपले को रख देंगे मैं यहाँ पर आयरन का तवा यूज़ कर रही हूँ रिन का तवा जो है वो हीट को अच्छे से रिटेन करके रखता है जिसे के हमारा रोटी इवेनली चारो तरब से सिख जाता है अब जब थेपले में बाबल्स आने लगेंगे तब हम लोग इसको फिलिप कर देंगे फिलिप करने के बाद हम लोग इसमें कोकिंग ओयल या फिर घी लगाएंगे और फिर से इसे फिलिप करके दूसरे साइट भी हम लोग घी या ओयल लगा देंगे और इसे जेंटली प् होने तक सिखेंगे यहां पर थेपला हमारा बनकर रेडी हो चुका है इसे हम लोग एक प्लेट में सर्फ कर लेंगे थेपले को आप करण के साथ इंजॉय करें बहुत अच्छी लगती है इसे जरूर ट्राइ करें और ट्राइ करने के बाद मुझे बता कि आपको कैसी लगी अगर आपको आच्छी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज इसे लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्यू